दोस्तों, एकमात्र चैनल है एग्जाम न्यूज़ जो सबसे पहले सही समय पर सही जानकारी आपके साथ शेयर करता है। और दोस्तों, जानकारी ज़बरदस्त है, CET एग्ज़ाम को लेकर मैं कह सकता हूँ धुआंधार जानकारी है। और दोस्तों, हर प्रकार की जानकारी हम शेयर करते हैं। जानकारी छोटी है, बड़ी है, केंद्र सरकार, हरियाणा सरकार, भर्तियों से संबंधित, एग्जाम से संबंधित योजना है, बुढ़ापा पेंशन है, ट्रिपल पी है, रोजगार कौशल निगम है, कोई भी कैसी भी केंद्र सरकार, हरियाणा सरकार की छोटी बड़ी जानकारी। और दोस्तों, बहुत ही अच्छा मौका है और धमाके पर धमाके हम कह सकते हैं। कल यानी कि Hssc की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया कि भाई ऑफिशियल जो नोटिस था कि CET आपका नवंबर में होगा, और उसके साथ साथ हमने एग्जाम सेंटर के बारे में भी आपको बताया, वो लेटर भी जारी हो गया। लेकिन एक ज़िले की मैं लिस्ट दिखा रहा हूँ आपको, कहाँ कहाँ पर सेंटर बनेंगे और काम इतनी तेज़ी से चल रहा है और कितने सेंटर बनाए जा रहे हैं, किस डिस्ट्रिक्ट की हम बात कर रहे हैं और कितने बच्चे यहाँ पर एग्जाम देंगे भाई। और जो नए साथी हैं पहली बार चैनल पर है यानी कि वीडियो देख रहे हैं तो वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं, जो पुराने साथी हैं, नए साथी हैं। और सही समय पर सही जानकारी के लिए हमेशा हम तैयार रहेंगे भाई। तो देख लेते हैं ये जो लिस्ट है भाई, फाइनल यानी कि सेंटर लिस्ट तैयार कर दी गई है CET के लिए। 2022 में आपका CET होगा। ग्रुप सी की हम बात कर रहे हैं और एनटीएस एग्जाम को लेकर नवंबर 2022 में एग्जाम होगा। अब तो यहाँ से कोई क्वेश्चन आपका नहीं बचना चाहिए और मैं फिर भी कहूँगा कि आप एग्जाम की ज़बरदस्त लेवल के साथ तैयारी करें भाई, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा। देख लेते हैं भाई, ये आपके सेंटर भाई देख लें, ये आपके सेंटर नाम है भाई और ये सेंटर आईडी है, सब कुछ यहाँ पर दिया है, यहाँ पर सीरियल नंबर दिया है, कितने सेंटर बनेंगे ये हिसार की लिस्ट में आपको दिखा रहा हूँ। और इसमें चार पेज है भाई, तो यहाँ पर हिसार में आपके बनेंगे बयासी सेंटर बनेंगे। और ये भाई स्कूल वगैरह कॉलेज वगैरह जो भी हैं इनके नाम है, यहाँ पर देख ले भाई, कॉलम नंबर टू में आप देख लें, ये इनके नाम है। बहुत बड़ी जानकारी है भाई, ये देख ले भाई, ये इसके नाम है, सेंटर नाम है, ये सेंटर भाई टाइप ए ए बी बी जो भी है कुछ है, ये सेंटर एड्रेस रहेगा भाई देख लें। और ये सेंटर सिटी है भाई, हिसार में ही आपके हैं भाई, देख ले सारे कहाँ पर हैं, हिसार में है। और ये सेंटर स्टेट हरियाणा, यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। और साथ के साथ और साथ के साथ यहाँ पर हेड नाम भी दिया गया है भाई, जो इसको यानी कि संभालने की कोशिश करेंगे। हेड का मोबाइल नंबर भी दिया है और मेल आईडी वगैरह एन ए वगैरह इसमें नहीं दिया। कैपेसिटी भी दर्शाई गई यहाँ पर कितने एक सेंटर में बच्चे एग्जाम देंगे। टोटल यहाँ पर जो हिसार में आपका एग्जाम देंगे वो कितने देंगे तो ये भी देख लेते हैं। साथ के साथ बाईस हज़ार सात सौ अट्ठाईस कैंडिडेट यानी कि यहाँ पर एग्जाम देंगे और टोटल सेंटर तिरासी हैं भाई, तिरासी हैं। दोस्तों बहुत ज़बरदस्त धमाका, ज़बरदस्त, और इससे अच्छी न्यूज़ नहीं हो सकती। और एनटीए हंड्रेड परसेंट अब आपका एग्जाम लेगा, ऑफिशियल लेटर भी जारी हो गया। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, जो मूर्ख प्रजाति के लोग हैं जो ये कहते हैं आपसे बार बार कि एग्जाम नहीं होगा, उनके पास ज़रूर शेयर करें भाई, उनके पास ज़रूर शेयर करें ताकि उनको पता लग जाए कि एग्जाम न्यूज़ कोई चैनल है वो हमेशा सही जानकारी शेयर करता है। और दोस्तों एकमात्र चैनल है जो आपके लिए हमेशा तैयार रहेगा और आगे भी ये जानकारी हम शेयर करते रहेंगे। और सुबह सुबह एक अच्छी ज़बरदस्त जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।